Hello my dear friends, मैं Vivek Kumar आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल UV Competitions में स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, 12 और 13 फरवरी 2022 को होने वाली MVSI RTO inspector परीक्षा 2021, जिसका कि मेंस एग्जाम 13 फरवरी 2022 को होगा। साथियों मेरे, उसका पार्ट है internal combustion engine, mechanical engineering और automobile engineering, दो ब्रांचेज इसमें शामिल है। साथियों, internal combustion engine IC engine का क्लासिफिकेशन, टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक साइकिल हम पढ़ चुके हैं। आज का हमारा टॉपिक है construction details and component of an IC engine. Internal combustion engine ऐसा इंजन जिसमें कि फ्यूल का कंबक्शन सिलेंडर के अंदर होता है, internal combustion engine कहलाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं construction details of an IC engine की। तो कंस्ट्रक्शन डिटेल्स की जब बात करते हैं तो उसमें छोटे-छोटे टॉपिक हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हम आपको सारी क्लियर करेंगे कि एक आईसी इंजन में चार चीज़ें मेन मानी जाती हैं। क्या-क्या मानी जाती है? Cylinder, crankshaft, connecting rod, piston. साथियों, इन चीज़ों के अलावा इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं कि एक आईसी इंजन का कंस्ट्रक्शन कैसे कैसे होता है। तो आईसी इंजन में क्या है, पिस्टन जो है, यानी कि जो पिस्टन जो होता है, ये आपका पिस्टन है। पिस्टन क्या करता है, रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है, जो कि किसके अंदर फिट रहता है, सिलेंडर के अंदर फिट रहता है। पिस्टन कैसा मोशन करता है, इस तरह का मोशन करता है, यानी कि रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है। और जो आपकी क्रैंकशाफ्ट है, वो क्रैंकशाफ्ट कैसा मूव करती है, वो रोटरी मोशन करती है। तो पिस्टन जो है वो रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है सिलेंडर के अंदर, जो कि क्लोजली फिट होता है सिलेंडर के अंदर। जब इसमें लीकेज होते हैं तो इसके लीकेज को रोकने के लिए, तो लीकेज के रोकने के लिए क्या लगाई जाती है, पिस्टन रिंग्स लगाई जाती हैं, जो कि पिस्टन जो है उसके चारों तरफ लगी होती हैं। साथियों मेरे, उसके बाद cylinder is bored in the cylinder block may be bolted to the top of the crank case. Crank case के द्वारा जो सिलेंडर ब्लॉक है उसको में सिलेंडर को फिट किया जाता है। The top of the cylinder is sealed down by bolting on to it the cylinder head, bolted किया जाता है। उसके बाद जनरली गैस्केट मेड, जो गैस्केट जो बनी होती है वो कॉपर सीट सी बनी होती है या एस्पेस्टस की बनी होती है, जो कि किसके बीच कार्य कर, लगाई जाती है, सिलेंडर और सिलेंडर हेड के मध्य में। The combustion space is provided in the top of the cylinder head.
जहां पे फ्यूल का कंबक्शन होता है वो सिलेंडर के टॉप पर प्रोवाइड किया जाता है, सिलेंडर के हेड के टॉप पर प्रोवाइड किया जाता है। उसके बाद the reciprocating motion of the piston is converted into the rotary motion of the crankshaft by means of connecting rod and crank. Piston क्या करता है? रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है। क्रैंक क्या करती है? रोटरी मोशन करती है। तो पिस्टन के रेसिप्रोकेटिंग मोशन को कनेक्टिंग रॉड के द्वारा किसमें बदला जाता है? रोटरी मोशन में। क्रैंक के रोटरी मोशन में बदला जाता है। पिस्टन के रोटरी मोशन को क्रैंक के रोटरी मोशन में बदला जाता है। और कनेक्टिंग रॉड क्या करती है? पिस्टन और क्रैंक को कनेक्ट करती है। ये कनेक्टिंग रॉड है आपकी, जो किसको? पिस्टन। ये आपका पिस्टन है और ये आपकी क्रैंक है। इसको क्रैंक और पिस्टन को कनेक्ट करती है कनेक्टिंग रॉड, और जो कि कहां पर बनी होती है? क्रैंक शाफ्ट पर माउंट होती है। साथियों मेरे, pin which connect the piston and connecting rod, जो पिन, ये जो छोटी सी पिन दिख रही है ना, ये पिन, जो कि पिन, जो पिन कनेक्टिंग रॉड और पिस्टन को कनेक्ट करती है, उस पिन को कहा जाता है गजन पिन या पिस्टन पिन। जो पिन पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड को कनेक्ट करती है उसको कहा जाता है गजन पिन या piston pin. The end of the connecting rod which fit over the gudgeon pin is called small end of the connecting rod, while the other end which fit over the crank pin is called the big end. ये जो है, ये तो है स्मॉल एंड, ये जो है आपका, यानी कि दो एंड आपको मिले। पिस्टन जहां से कनेक्टिंग रॉड से कनेक्ट होती है उसको कहते हैं स्मॉल पिन या स्मॉल एंड, और कनेक्टिंग रॉड जहां क्रैंक शाफ्ट से कनेक्ट होती है उसको कहते हैं, या क्रैंक पिन जो कनेक्ट होती है उसको कहते हैं क्रैंक पिन या अदर एंड। साथियों मेरे, इसके अलावा the bottom of the engine is closed by means of sump. Sump जो क्या करता है, इस ये कंटेन करता रखता है ऑयल को, which is pumped round the engine for lubrication के लिए जो इंजन को प्रोवाइड किया जाता है। A mechanical cycle for an internal combustion engine can be completed in one revolution. Two stroke में तो एक रिवोल्यूशन में कंप्लीट की जाती है, किसके? क्रैंक शाफ्ट के। और फोर स्ट्रोक में दो रिवोल्यूशन होते हैं क्रैंक शाफ्ट के, जो कि हमने आपको पिछले वीडियो में बता दिया कि टू स्ट्रोक जब आपका साइकिल है तो उसमें वन रिवोल्यूशन में कंप्लीट हो जाता है, क्रैंक शाफ्ट के वन रिवोल्यूशन में आपका कंप्लीट हो जाता है साइकिल। और जबकि फोर स्ट्रोक साइकिल की बात करें तो वहां पे टू रिवोल्यूशंस में क्रैंक शाफ्ट का टू रिवोल्यूशंस में आपकी साइकिल कंप्लीट हो जाती है। स्ट्रोक आपके पास चार होते हैं, suction, compression, power and exhaust. लेकिन जब आप बात करते हैं टू स्ट्रोक साइकिल की, तो टू स्ट्रोक साइकिल में अपने पास दो स्ट्रोक होते हैं, यानी कि सक्शन आपका सक्शन और पावर स्ट्रोक एक होता है और कंप्रेशन और एग्जॉस्ट स्ट्रोक एक होता है। जबकि फोर स्ट्रोक साइकिल में चार स्ट्रोक लगते हैं, suction stroke, compression stroke, power stroke and exhaust stroke. साथियों मेरे, इसके अलावा इंजन जब रनिंग कंडीशन में होता है फोर साइकिल, तो in an engine running on four stroke cycle principle there are mechanically operated valve. Valve क्या करते हैं? ऑपरेट होते हैं मैकेनिकली, और किसमें? इन और आउट में। और वाल्व कहां लगे रहते हैं? सिलेंडर में। The opening and closing of the valve is controlled by means of cam. जो वाल है उनकी कंट्रोलिंग जो है वो कैम के द्वारा कंट्रोल की जाती है, जो कि कहां पर फिक्स होती है? कैम शाफ्ट पर। Cam shaft is operated by means of a gear drive और chain drive from the crank shaft. और कैम शाफ्ट किससे ऑपरेट होती है? गियर ड्राइव या चेन ड्राइव के थ्रू होती है। किससे? क्रैंक शाफ्ट से। और the cam shaft run at half the speed of crank shaft. साथियों मेरे, जो क्रैंक शाफ्ट है उसकी दुगुनी स्पीड होती है कैम शाफ्ट की, सॉरी कैम शाफ्ट की स्पीड क्रैंक शाफ्ट की स्पीड से आधी होती है। यानी कि क्रैंक कैम शाफ्ट जब एक चक्कर घूमती है तो क्रैंक शाफ्ट आपकी दो चक्कर लगाती है। साथियों मेरे, इसके अलावा valve which are known as poppet valve are held down on closed position by means of valve spring के through. In case of engine working on two stroke cycle the control of admission and exhaust is by means of port. Two stroke में क्या होते हैं? पोर्ट्स होते हैं। फोर स्ट्रोक में क्या होते हैं? वाल होते हैं। तो टू स्ट्रोक में क्या आपको ऑपरेट हो रहे हैं? पोर्ट्स, और फोर स्ट्रोक में वाल ऑपरेट होते हैं। These ports are open and close by means of moving piston, और पिस्टन के मूव होने से ये पोर्ट ओपन होते हैं और क्लोज होते हैं। इसके अलावा all these series of event for a complete cycle event and these event take place in the same order in any cycle. If all the event are completed in four stroke of piston then the engine is said to be working on four stroke cycle principle. यदि आपके जो पिस्टन के स्ट्रोक है वो किसमें हो रहे हैं? Four stroke of the piston, यानी कि इवेंट जो आपका पूरा कंप्लीट है वो फोर स्ट्रोक में कंप्लीट हो रहा है, तो आपका इंजन क्या कहलाएगा? Four stroke cycle engine. और यदि आपके जो इवेंट है पूरा के पूरा टू स्ट्रोक में कंप्लीट हो रहा है ऑफ द पिस्टन के टू स्ट्रोक में कंप्लीट हो रहा है, तो इसको कहते हैं टू स्ट्रोक साइकिल प्रिंसिपल। यानी कि प्रिंसिपल क्या है? फोर स्ट्रोक और टू स्ट्रोक का। यदि आपका जो पूरा कार्य प्रणाली जो है वो टू स्ट्रोक में कंप्लीट हो रही है पिस्टन के टू स्ट्रोक में, तो कौन सा है? टू स्ट्रोक साइकिल प्रिंसिपल काम कर गया।
और यदि आपके पिस्टन के फोर स्ट्रोक में आपकी साइकिल पूरी कंप्लीट हो रही है, यानी कि पूरा की पूरा कार्य प्रणाली आपके इंजन की फोर स्ट्रोक में कंप्लीट हो रही है पिस्टन के में, तो उसको कहेंगे फोर स्ट्रोक साइकिल प्रिंसिपल। साथियों मेरा ये था इंजन का कंस्ट्रक्शन, सिंपल सा कंस्ट्रक्शन था। कंस्ट्रक्शन में हमने किस किस का बात करी, इनलेट वाल की, आउटलेट वाल की, पोर्ट की, टू स्ट्रोक की बात करेंगे तो पोर्ट की, उसके अलावा पिस्टन की, सिलेंडर की, कनेक्टिंग रॉड, क्रैंकशाफ्ट, फ्लाईव्हील की हमने बात ही नहीं की। साथियों मेरे अब बात करते हैं component of an IC engine. एक internal combustion engine में क्या क्या कंपोनेंट होते हैं, ये तो आपका कंस्ट्रक्शन डिटेल्स था, लेकिन कंपोनेंट की बात भी की जाएगी ना, तो कंपोनेंट कौन कौन से होते हैं। तो कंपोनेंट जो एक आईसी इंजन में होते हैं वो होता है cylinder, cylinder head, piston and piston ring, valve and valve mechanism, connecting rod, crankshaft and crankcase, gudgeon pin, crank rod. Crankshaft, crank, crank pin, crankcase, connecting rod, cylinder, wrist pin, piston, cooling fan, cylinder head, exhaust, exhaust valve, inlet valve, inlet port. Two stroke में पोर्ट और फोर स्ट्रोक में वाल्व। तो अब हम एक एक चीज, सिलेंडर क्या है, सिलेंडर हेड का क्या करता है, पिस्टन एंड पिस्टन रिंग, इन सब के बारे में पढ़ते हैं। साथियों सबसे पहले बात की जाए सिलेंडर की, तो it is an important component of an engine since it is has a stand very high pressure and temperature due to direct combustion of fuel inside the engine cylinder. साथियों मेरे, जब आपके फ्यूल का कंबक्शन होता है सिलेंडर के अंदर, तो वहां पर हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर जनरेट होता है, और हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर जो जनरेट होता है इसको कवर कौन करता है, इंजन का सिलेंडर। सिलेंडर जो बना होता है इसमें मटेरियल यूज किया जाता है कास्ट आयरन ऑर्डिनरी इंजन के लिए, और स्टील एलॉय और एल्यूमिनियम एलॉय यूज किए जाते हैं का सिलेंडर यूज किया जाता है हैवी ड्यूटी इंजन के लिए। तो ये क्वेश्चन बनता है कि सिलेंडर के लिए मटेरियल कौन सा होता है, ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, मटेरियल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए मटेरियल इसमें टॉपिक डाला है कि सिलेंडर क्या होता है। ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी इंजन का, क्योंकि इसी के अंदर high temperature high pressure generate होता है जब फ्यूल का कंबक्शन होता है। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट कौन सा है, आईसी इंजन का सिलेंडर। साथियों दूसरा पार्ट है cylinder head. It is fitted on one end of the cylinder and act as cover to the cylinder bore. Cylinder head cylinder के एक एंड पर फिट किया जाता है और ये कवर करता है सिलेंडर बोर को। और ये क्या क्या इसमें क्या क्या कंटेन होते हैं, ये कंटेन करता है इनलेट और एग्जॉस्ट वाल्व को। इसके लिए जो मटेरियल बना, जिस मटेरियल का सिलेंडर हेड बना होता है वह मटेरियल है cast iron and aluminium alloys.
साथियों, जब एक से ज्यादा सिलेंडर यूज किए जाते हैं, यानी कि मल्टीपल सिलेंडर यूज होते हैं एक इंजन में, the cylinder are normally cast in one block is known as cylinder block. तो इन सबको कास्ट किसमें किया जाता है? एक ब्लॉक में, और उसको कहते हैं सिलेंडर ब्लॉक। नेक्स्ट है piston. It is the heart of an IC engine. यह एक internal combustion engine का हृदय है, हार्ट है। Piston transmit the gas force to connecting rod and then to crankshaft. Piston क्या करता है? पिस्टन फोर्स को ट्रांसमिट करता है कनेक्टिंग रॉड को, और कनेक्टिंग रॉड किसको करती है? क्रैंकशाफ्ट को। It has good heat conductivity property and also greater strength at higher temperature. और पिस्टन बना होता है कास्ट आयरन और एल्यूमिनियम एलॉयज का। उसके बाद आती है पिस्टन की rings. Piston ring are in circular shape. किसमें होती है? सर्कुलर शेप में होती है पिस्टन रिंग्स। और the material of piston ring retain elastic properties even at higher temperature. और इसके लिए मटेरियल यूज किया जाता है special steel alloys, silicon cast iron. और पिस्टन रिंग जो होती है वो दो टाइप की होती हैं। कौन कौन सी? एक होती है अपर रिंग, दूसरी होती है लोअर रिंग। अपर रिंग क्या करती है? To provide air tight seal to prevent the leakage of burnt gases into the lower portion. Upper ring क्या करती है? पिस्टन की जो रिंग है, अपर रिंग क्या करती है? एयर टाइट सील प्रिवेंट कराती है, जिससे कि जो आपका फ्यूल का कंबक्शन हो रहा है, फ्यूल के कंबक्शन से जो गैसेस बन रही है, बर्नट गैसेज जो है वो लोअर पेस में रहे। और लोअर रिंग क्या करती है? To provide efficiency seal to prevent the leakage of the oil into the engine cylinder. Lower ring जो इंजन सिलेंडर के अंदर ऑयल भरा होता है उस ऑयल को लीकेज होने से बचाती है। साथियों, मेरा अगली चीज है अपने पास जो है वाल्व एंड वाल्व मैकेनिज्म। ये भी किसका पार्ट है? एक इंजन का। तो they use for close and open purpose. Valve and valve mechanism किस पर्पज के लिए यूज किए जाते हैं? क्लोज और ओपन के लिए। इनलेट वाल्व, आउटलेट वाल्व। और they are usually mushroom shape. ये किस शेप में होते हैं? मशरूम जैसी शेप में होते हैं, विद कॉनिकल सिटिंग सरफेस। और इनकी सरफेस कैसी होती है? कॉनिकल होती है। और ये स्पेशली एलॉय स्टील के बने होते हैं। कनेक्टिंग रॉड, कनेक्टिंग रॉड जो कि पिस्टन और क्रैंकशाफ्ट को कनेक्ट करती है, यानी कि पिस्टन का जो आपका रेसिप्रोकेटिंग मोशन होता है उसको क्रैंकशाफ्ट के द्वारा क्रैंक को रोटरी मोशन में घुमाती है। और it transmit force from the piston to the crankshaft in working stroke.
और इस ये बनी होती है फॉर्ज स्टील की। ये आपका इंजन है, ये आपकी कनेक्टिंग रॉड है, कनेक्टिंग रॉड है, ये पिस्टन है, ये क्रैंक पिन है, ये क्रैंक शाफ्ट है, कनेक्टिंग रॉड इससे जुड़ी हुई है, क्रैंक पिस्टन और क्या नाम है कनेक्टिंग रॉड जिससे जुड़ी हुई है वो गजन पिन है। ये आपकी बॉटम रिंग है, ये स्कर्ट है, लिटिल एंड बिग एंड, ये तो लिटिल एंड स्मॉल एंड और ये बिग एंड जो कि क्रैंक पिन से जुड़ा होता है, और गजन पिन से जो जुड़ा होता है वो आपका लिटिल एंड या स्मॉल एंड होता है। Crank shaft and crank case, crank shaft और क्रैंक केस क्या है? रेसिप्रोकेटिंग मोशन आपका आया, उसको किसमें चेंज किया, रोटरी या रोटेटिंग मोशन में। तो यूज्ड फॉर किसके लिए प्रयोग किया जाता है crank shaft and crank case का? पावर ट्रांसमिशन के लिए। और क्रैंक शाफ्ट और क्रैंक केस आपकी बनी होती है एलॉय स्टील और कास्ट आयरन की। तो मटेरियल आपको सारे पढ़ने हैं, मटेरियल आपको सारे याद रखने हैं, क्योंकि प्रत्येक एग्जाम में, चाहे वो आरटीओ का एग्जाम का सिलेबस डाला है ये, लेकिन मेरे साथियों आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं टेक्निकल के लिए, मटेरियल से एक क्वेश्चन आता ही आता है, मिनिमम एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा। प्रत्येक एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंजन जो है उसका सिलेंडर किस मटेरियल का बना होता है, क्रैंक शाफ्ट, ये किसी भी टॉपिक को पूछा जा सकता है। साथियों गजन पिन या रिस्ट पिन या पिस्टन पिन, गजन पिन क्या करती है? कनेक्टिंग रॉड और पिस्टन को कनेक्ट करने के काम आती है, और ये बनी होती है फॉर्ज स्टील की। किसकी बनी होती है? फॉर्ज स्टील की। तो ये थी साथियों मेरे इंपॉर्टेंट समरी। अब मैं आपको बता देता हूं कि सिलेंडर कौन से पार्ट में कौन सा मटेरियल यूज किया जाता है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग का मेथड क्या है। तो साथियों सिलेंडर के लिए मटेरियल यूज होता है कास्ट आयरन एलॉय स्टील्स, और इसको मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है कास्टिंग के थ्रू। सिलेंडर हेड होता है कास्ट आयरन एल्यूमिनियम एलॉयज का, और इसको कास्टिंग या फॉर्मिंग के थ्रू मैन्युफैक्चर किया जाता है, बनाया जाता है। पिस्टन जो होता है वो कास्ट आयरन एल्यूमिनियम एलॉयज का बना होता है और इसको भी कास्टिंग और फॉर्जिंग से बनाया जाता है। पिस्टन रिंग जो है आपकी सिलिकॉन कास्ट आयरन की होती है और ये कास्टिंग से बनती है। वाल जो आपके है स्पेशल एलॉय स्टील से होते हैं और ये फॉर्जिंग से बनते हैं। कनेक्टिंग रॉड जो आपकी स्टील की होती है ये भी बनती है फॉर्जिंग से। क्रैंक शाफ्ट आपकी एलॉय स्टील्स की बनती है और ये फॉर्जिंग से बनती है। क्रैंक केस आपका कास्ट आयरन एल्यूमिनियम एलॉय और स्टील्स का होता है जो कि कास्टिंग से बनता है। गजन पिन, रिस्ट पिन या पिस्टन पिन ये स्टील की होती है और बनती किससे? फॉर्जिंग से। तो ये था important summary for IC engine, internal combustion engine की। और साथियों मेरे वीडियो में, आज के इस वीडियो में हमने पढ़ा construction details of an IC engine and component of an IC engine, जो कि आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है आरटीओ राजस्थान का जो एग्जाम है आरटीओ का MVSI exam motor vehicle sub inspector exam के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। साथियों, वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करें और आप सभी का धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। वीडियो अच्छा लगा है और अभी तक आपने हमारा चैनल UV Competition सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी हमारे साथ जुड़े। साथियों, आप सबका तहे दिल से धन्यवाद। मेरा साथ बनाए रखें। मैं आपको आईसी इंजन कंप्लीट जो आपका सिलेबस है वो कंप्लीट कराने की कोशिश करूंगा। अभी तक मैंने लगभग तीन वीडियो में चार पांच टॉपिक कंप्लीट कर दिए। Thank you so much, धन्यवाद। मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ अपने यूट्यूब चैनल UV Competitions.